नमस्कार दोस्तो आज की इस विडियो में हम लोग hemों डीयोय श्टार्टर का वाइरिंग सीखेंगे जैसे की पावार वाइरिंग dark गट्रोल वाइरिंग और इंडिकेशन का वाइरिंग जैसे की अन होगा, एक लाइles जालेगा और एक लाइस जालेगा अगर ब्रोइंग बहुत ही सिंपल होने वाला है वीडियो को एंट देख देखिएगा मेरा नामे पंकस एंड वेल्कम टी इंजिनिरिंग वाले तो फिर चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों मैं यहां पर आल्रेडी पावर वाइरिंग और जो कंट्रोल वाइ फर्स हम देख लेते हैं कि डियोले स्टार्टर बनाने के लिए क्या-क्या डिवाइस हम लोगों चाहिए थ्रीपूल का एमसी भी चाहिए और पावर कॉन्टेक्टर एक चाहिए देन एक ओबरलोड रिले चाहिए मोटोर तो होगा ही होगा जो कि थ्रीफेज इंडेक्शन म चाहिए तो एक N-C के लिए और एक N-O के लिए और कंट्रोलिंग औरिंग करने के लिए 2.5 ने तो 1.5 इसकार एम का कैबल चाहिए और पावर औरिंग के लिए जो किया जाता है उस हिसाब से सिलेक्शन किया जाता है इसके उपर में कभी और एक वीडियो बना दूँगा कि कि यहां पर जीतना भी इक्वोध्य मं तो ऀसके अ recommend कर रहें कैसा इस सिलेक्शन के जाता है विप होता है सोब्लोड्र मोजोन फुल लोड्र मसें टीके जाता है उससी ईंसकी सेविलेहं होगा 415 v ic होगा और जो क्रोल लिंगंगल जीन जीन करते हैं 230v ac तो ़ो यूस करेंगे और 1 1 रिक्रीपंट तो लोग करेंगे तो नेश्ट अभी देख लेते हम लोग कि पावर आइडिंग कैसे करेंगे ओके तो यहां पर देख सकते हैं 415 वोल्टेज एसी जैसे की आर वाई बी फेज आ रहा है ठीक है तो यहां पर टैपिंग करके आर फेज से देन वाई फेज से देन बी फेज से यहां पर देख सकते हैं MCV का सिंबल ऐसा कुछ होता है देखे फ्रेंट्स इलेक्ट्रिकल द्रोइंग में लोग यह बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है अगर सिंबल आप लोगों पैचार में आ गया तो ड्रोइंग परना बहुत ही ऊजाता है तो यह सर्कुट ब्रेकार जैस साइप का ड्रोइंग करते हैं के वान कॉंटेक्टर यह बाला तो यह mcps वान कर देंगे ओन करते हैं क्या होगा थागए आगे आ जाएगा पास होते ही जो बोरी पर ना पर अबिश योऔर कली करता है यह एक छोटा सा एक rotary switch जैसा रहता है उससे हम लोग मतलब ampere कितना हम लोग set करना है set करते है basically industry में जो जितना भी motor है motor का amp 80-90% के बीच में set किया जाता है of motor का full load amps उसके बाद direct overload relay से हम लोगा जो motor का terminal होता है UVW इसमें दे देते हैं ऐसे देने से हम लोगा motor स्टार्ट हो जाए तो जो power wiring है बहुत ही simple यह दे सकते है direct यहां से आजा MCV से होते हुए contactor से होते हुए over load relay से होते हुए यहां पर आ गया इस side में जो है indications के लिए मतलब यह जो में जो power contactor है जब on होगा तो आपर on इंडिकीशन जालेगा off इंडिकीशन जालेगा अगर यह जो सर्कृत जो control circuit है अगर वह लोड़ोटे ट्रीफ हो जाता तो ट्रीफ इंडिकीशन जालेगा इसका वारिंग हम लोग बात में देखेंगे तो फ़हले हम लोग जो में यह वाला देखते हैं तो control वारिंग के लिए जो वोल्टेज यूज किया गया है 230 वोल्ट एसी 50 हज्ट तो देखें यहां से एक फेज है और न्यूटरल है जो यहां भेअपे द्ъक्तने देदेते हैं यहां पर जो में जो पावर कांटक्टर के में पहले ही बूला था कि ए ए ओनूप्यू लोग टर्मिल होता है ऐक स्टलि है नीचे से जित्ना भी यहां पर नीचे से बिदा में यहां पर अब इसमें यह इसके डाइरेक्ट कर देंगे अभी में पॉइंट आता है कि फेज को हम लोग को गुमा गुमा के लेना पड़ता है देखिए इसके लिए सिंगल पूल का एमसी भी चाहिए इसको इस सर्कुट को कंट्रोल करने के लिए अगर सॉर्च कुछ हो जाए तो फिल ट्रीफ हो जाए तो सिंपल रूल का जो एनो करते थे आज आगा लाइन बन जाएगा तो सिद्ध होगा लोग डायाइट आजाएगा ओवालोड रिले पर यहां पर एक एक न्साइक होता है बेसिकली और रुले पर नैन्नल को यहां वाला प्रेंग दे अवछ देखेंगे अन से देते हैं तो NCB जब on होगा तो power सीधा यहाँ पे आ जाएगा, अगर यह overload relay, pick up नहीं है, normal condition पे है, operate नहीं है, तो यह normally NC रहेगा, तो सीधा हम लोगों power आगे आ जाएगा, कहाँ पे, जो की NC, normally closed यह stop button है, जो starter है, जो मैंने जो contact है, motor के stop करनी के लिए, हम लोग यह बला push button यूज करते ह behavior ऐसा है, कि यह normal condition पे NC रहता है, जब उसको हम लोग प्रेस करेंगा, तब यह NO हो जाएगा, अगर आप लोगों को पता नहीं कि NC क्या होता है, इस वीडियो का discussion में एक link मिल जाएगा, वीडियो का link, वहाँ पे मैं practical करके दिखाया हूँ, कि NO NC क्या होता है, यहाँ पे रहता है, यह Start button, यह normally open, तो यहाँ पे एक type का contact है, कि यह normal version पे यह रहता है, मतलब नौर्मली open रहता है, यह normally क्या रहता है, यह नौर्मली इसको प्रेस करेंगे, देखिए तो बोल्टेज जो 230 वोल्टेज है, यहाँ से सीदे से एवी healthy रहाएगा, यह बी on रहाएगा, त सीदे हम लोग यहाँ पे आजाएगा, यहाँ पे आजाएगा, यहाँ पे रूख जाएगा, यहाँ पे क्यों रूखेगा, क्योंकि यहाँ पे contact नहीं बन रहा है, जब हम लोग इसको प्रेस करेंगे, प्रेस करते ही power आगे flow हो जाएगा, माल लिए यह जो छोटा सा circuit वी circuit नई है थीक है तो power यहां पे आएगक है तो जब हम लोग उसको press करेंगे пडी करते है यह जो position जो देख सेरते यहां पे आजाएगा यहां पे आने से क्या होगा यह जो power यहां से flow के पूरा सीधा आ जाएगा हम लोग 2 जो power contractor का तर्मिनलinta यहां एहां पर आ जाएगा अगर यहां पर जब आ जाता है जो हो जो प्रेण से पिक अजय है को आपर घ्री मुट में मुटर चालो हो जाएगा जो कि एवाला क् ओंझेंक रख सकते हैं अब कि एवह हेच। इसके निया सब्देआ जाएगा तो इसका original position क्या है, यह normally क्या रहता है, अगर यह charge नहीं है, इसको कोई operate नहीं किया है, तो normal position क्या रहेगा, इन हो रहेगा, जब इसको हम लोग छोड़ देंगे, तो फिर से वापस आ जाएगा, वापस आना से क्या होगा, हम लोग को यह contact है, फिर से छोड़ देगा, हम क्या करना है, इस contactor को holding करके रखना है, कि एक बर फ्रेस करके छोड़ दे, यह continuously contactor pick up रहे, और हम लोग को जो motor है, continuously चलता रहे, तो उसकी लिए हम लोग क्या करना पड़ेगा, एक holding देना है, holding कैसे है, जैसे कि यह जो switch है, इसको bypass करना, इसको bypass कैसे करेंगे, दखिए, क्या करेंगे, इसका पहले से, यह जो contact है, voltage तो यहां पर आके रुकेगा, क्योंकि इस सब normal healthy रहने से, यहां पर आके रुकेगा, और इस side में तो power नहीं रहेगा, voltage नहीं रहेगा, तो यहां से क्या करेंगे, एक loop उठाएंगे, एक tapping करके क्या करेंगे, जो K on है, K on का A no contact, इसक हम लोग को चाहिए, indication के लिए भी, और holding देने के लिए तो यहां पर एक A no contact होगा, A no contact में दे देंगे, यहां से उठा के, यह contact है, इसका जो add no block है, उसका contact है, यहां पर देख से holding, तो A no contact में देंगे, then उसका output से लेके, जो coil होगा, coil का, जो terminal होगा, terminal पर दे देंगे, यह pick up हो जाएगा, on हो जाएगा, on होने को जब इसको हम लोग छोड देंगे, छोडने से यह और off नहीं होगा, क्योंकि इसको ऐसे देखे, bypass करके, जब इसको यह वाला जब pick up हो जाएगा, यह वाला A no है normally, A no है, यह NC हो जाएगा, यहां से भी contact बन जाएगा, तो यहां से सिधा bypass हो कि direct इसको मिलता रहेगा, यह हम लोग जो A no holding देते हैं, इसके उपर में एक add and block लगाया जाता है, नहीं तो normally भी contactor का उपर में भी A no NC एक दो contact दिया जाता है, तो A no यूज करके हम लोग इसको holding करते हैं, यह normal holding हो गया, जब इसको हम लोग प्रेस करेंगे, जब इसको प्रेस करेंगे, प्रेस करते ही, इसको फिर से चलाना है, तो इसको फिर से प्रेस करेंगे, तब यह फिर से ओन हो जाएगा, छोरने से ही, फिर इसका bypass हो के ऐसे इसको continuously मिलता रहेगा, ओके दोस्तों, तो अभी हम लोग जान लेते हैं, इसका indication wiring कैसे किया जाता है, द पर एक देंगे, और N-C पर एक देंगे, यह जब normal condition पर रहेगा, मतलब यह peak up नहीं है, तो उस condition पर यहाँ पर N-C contact रहता है, N-C रहेगा, तो यहाँ पर देखे, N-C contact, तो N-C contact में यहाँ पर मिलेगा, यहाँ से supply यहाँ पर आ रहा है, N-C contact मिलेगा, और जो off का indication है, यह जाल उठेगा, मतलब यह peak up नहीं है, उस condition पर, यह N-C से लिया जाता है, ठीक है, और on बाल indication कैसे लेगे, इसका N-O से लेगे, जब यह peak up होगा, तो अब जाकर यह N-C बनेगा, यह normally यह N-O है, अब यह normal condition पर है, इसलिए यह N-O है, और जो condition है, जो normally N-C है, इसलिए यह off condition पर है, ठीक है, मतलब ऐसे होता है, यह जब peak up होगा, यह N-C बन जाएगा, और N-C contact, N-O बन जाएगा, ऑपोजीट हो जाता है, N-O-C contact में, ठीक होगा, तब यह वाला light जालेगा, क्योंकि इसका N-O से लिया गया है, और जब यह छोड़ देगा, जब यह normal condition पर आजाएग contactor peak up होने से, अभी हम लोग जो tripping का indication जो देते हैं, जो overload relay होता है, जैसे कि मैं बोला था, एक N-C contact होता है, एक N-O contact होता है, एक common supply देते हैं, जैसे कि यह वाला supply में लोग common हो गया, एक terminal पर देदेंगे, देन उसका output terminal से, tripping का indication लागा देंगे, यहाँ पर एक lamp लागा दे देंगे, ऐसे इसको दे देंगे, तभी क्या होगा, यह जो overload relay है, जब हम लोग का motor है, overload condition पे जब चलेगा, तभी यह relay operate हो जाएगा, overload relay, यह वाला जो circuit है, यह वाला जो circuit है, यह यह नो बन जाएगा, normally NCA, यह यह नो बन जाएगा, means यह वाला circuit चलू रहोगा नहीं, यह contactor यह बंद हो जाएगा, क्योंकि यहां से supply आगे आएगा ही नहीं, MCV से आके, यहां पर आके रूख देगा, क्योंकि NO होने जाने से, यह वाला जब NO हो जाएगा, contact, और यह वाला देखिए, और एक contact है, oiler का NO contact, यह NC contact होता है, यह NO contact होता है, तो NO contact है, हम लोग क्या करते है, यह circuit बंद हो जाएगा, और हम लोग जो इनो बला है, यह NC बंद जाएगा, NC बंते ही क्या होगा, यहां पर contact complete हो जाएगा, यहां से supply आगे आते हुए, हम लोग जो ट्रिपिंग, जो यह लैम्प है, इसको जला देगा, हम लोग समझ जाएगे, यह जो motor है, ओबरलोड हो आ यहां जावाँ से वाऊगे, इसके बंद हाँ है, यह लोग जो जो झालद रागा जँएगा, हम लोग जाएगे, यहालद हो जाए़ा जाशिताब को जाएगाँ, हम लोग दो गताएगे, जाग गогा जाएगे, हरत बंद बंद, मैंन्का यहां इन्हां होगे, इसक्ट प्